जय हिंद friend, class tenth cbse board के सभी छात्रों को जय हिंद। जी हाँ दोस्तों, अब आपका यहाँ पर जो नेक्स्ट पेपर होगा वो आपका Science का है, इसलिए हम आप लोगों के लिए Science का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सैंपल पेपर लाए हैं। इसमें आपको मैंने वही क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपके लगातार जितनी परीक्षाएँ हो चुकी हैं बैक ईयर्स में, उसमें जो क्वेश्चन मोस्ट कई बार मतलब क्वेश्चन आए हैं, मैंने वही वो क्वेश्चन यहाँ पर रखे हैं। तो आप इन सभी क्वेश्चनों को काफ़ी ध्यान से पढ़ेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इन क्वेश्चन को आप, अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप उसको अभी तैयार कर लेंगे तो आपका यहाँ पर बोर्ड परीक्षा में आपका कुछ ना कुछ स्कोर जो है हंड्रेड परसेंट बढ़ जाएगा। अगर आप यहाँ पर इस क्वेश्चन पेपर को पूरा पूरा तैयार कर लेते हैं अच्छे तरीके से, तो यहाँ पर आप लोग अस्सी में यहाँ पर सिक्सटी फाइव प्लस का स्कोर तो आप ऐसे ही कर देंगे। कितना कर देंगे? सिक्सटी फाइव का आपका स्कोर तो हंड्रेड परसेंट बन जाएगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग अगर वीडियो पर नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक शेयर अवश्य करें। तो यहाँ पर सबसे पहले आज हम लोग सैंपल पेपर नंबर फाइव का देखते हैं रिव्यू, मतलब किस प्रकार से यहाँ पर मैंने क्वेश्चन रखे हैं। इससे पहले मैंने चार सैंपल पेपर अपलोड कर दिए हैं, उनको भी आप जाकर देख सकते हैं। अगर आप जितने सैंपल पेपर का रिवीजन कर लेंगे तो आपके लिए वो उतना ही बेनिफिट रहेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका पेपर अस्सी नंबर का होता है, आपका यहाँ पेपर अस्सी नंबर का होता है और यहाँ पर आप लोगों को समय तीन घंटे का दिया जाता है। यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले आपको बोर्ड एग्जाम में आपको एमसीक्यू देखने को मिलेंगे। क्या मिलेंगे? एमसीक्यू। तो यहाँ पर आपको ट्वेंटी एमसीक्यू मिलेंगे। आपका टारगेट होना चाहिए कि आपको ट्वेंटी एमसीक्यू में से ट्वेंटी एमसीक्यू सही होने चाहिए। ये हर एक बच्चे का टारगेट होना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे कि और आपको बोर्ड एग्जाम में एक बात ध्यान रखनी है, आपको कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर छोड़कर नहीं आना, सारे क्वेश्चन आपको करके आने हैं। कुछ ना कुछ आप उस क्वेश्चन के बारे में जानते होंगे तो आप उसको अच्छे तरीके से कुछ ना कुछ अवश्य लिखेंगे तो आपको जो कॉपी चेक कर रहा है वो आपको कई प्रकार अच्छे नंबर देगा। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि a student took copper, aluminium, ferrous and zinc strips separately in our four test tubes labelled first, second, third and fourth. He added ten milliliters of freshly prepared ferrous sulphate solution to each test tube as shown below. यहाँ पर नीचे कह रहा है black residue would be obtain in test tube. तो यहाँ पर जो हमारा इसका सही जवाब होगा वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए वाला इसका सही जवाब कौन सा होगा? ए वाला। यहाँ पर ए वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर टू, तो क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर कह रहा है what is the colour of the residue left in the test tube after thermal decomposition of ferrous sulphate. तो यहाँ पर हमारा इसका जो सही आंसर होगा वो यहाँ पर हमारा option number C brownish black, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर सी वाला। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। तो question number three, which one of the following types of medicine is used for treating indigestion. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब क्या होगा? एंटा एसिड। क्या होगा? एंटा एसिड। यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए वाला इसका सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर कह रहा है कि which of the following compounds contain carboxylic group. तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको कार्बोक्सिलिक ग्रुप का यहाँ पर वो मतलब ग्रुप क्या होता है वो तो आपको वही ऑप्शन इसका चूज करना है। तो यहाँ पर आप लोगों को पता होगा कि कार्बोक्सिलिक ग्रुप का जो यहाँ पर वो होता है वो सी डबल ओ एच यहाँ पर ये क्रियात्मक समूह होता है। तो यहाँ पर जैसे कि जो हमारा सी डबल ओ एच जहाँ पर मिलेगा वही हमारा इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर देखिए है नहीं, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर, यहाँ पर हमारा इसका नंबर ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा इसका सही जो कौन सा होगा, बी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा फाइव है। तो फाइव क्वेश्चन कह रहा है a metal is heated with dilute H two S O four, the gas involve is collect by the method shown in the figure, answer the following question based on it. तो यहाँ पर आपको कह रहा है name the method used for collect collection of gas, मतलब कि किस मेथड का यहाँ पर प्रयोग किया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको उस मेथड का नाम बताना है। तो यहाँ पर हमारा कौन सा मेथड उपयोग किया जा रहा है, वह यहाँ पर हमारा डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट मेथड, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर कह रहा है what happen when calcium is treated with water. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर यानी कि हमारा सी वाला सही होगा और डी वाले दोनों स्टेटमेंट हमारे सही है, इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी वाला सही जवाब होगा। इसके बाद हमारा question number seven, functional group C double H is presented in which of the following. तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पहले ही बता चुके हैं कि हमारा फंक्शन जो ग्रुप है सी डबल ओ एच ये कौन सा होता है, ये हमारा होता है कार्बोक्सिलिक ग्रुप। कौन सा होता है? Carboxylic acid. इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर एट, तो क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर कह रहा है the the digestion of Which food component begins in stomach. तो यहाँ पर जो हमारा इसका सही जवाब होगा option number D, option number यहाँ पर आपका सी वाला सही जवाब होगा। क्या होगा? प्रोटीन्स। क्या होगा यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा? प्रोटीन्स। क्या होगा? प्रोटीन्स। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नाइन कह रहा है alternative forms of gene are called. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब क्या होगा? एलिलीज, यानी कि ऑप्शन नंबर डी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन, तो क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर कह रहा है length of pollen tube depends on the distance between. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा option number D, pollen grain on upper surface stigma and ovule, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला इसका सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा इलेवन है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है the component of chromosome that controls heredity is. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, डीएनए। क्या होगा? डीएनए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा ट्वेल्व है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यहाँ पर कह रहा है a well stained leaf peel mount when observing under the high power of microscope show nuclei in. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा इसका सही जवाब होगा guard cells and epidermal cells, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर बी वाला इसका सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन यहाँ पर कह रहा है कि at the time of short circuit the current in the circuit. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा इंक्रीज हैविली। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पर कह रहा है two conducting wires of the same material and of equal length of equal diameters are the first connected in series and then parallel in the circuit across the potential difference the ratio of heat produced in series and parallel combination would be. तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब क्या होगा? Option number D one ratio four. क्या होगा? वन रेशियो फोर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा फिफ्टीन है। तो क्वेश्चन फिफ्टीन यहाँ पर कह रहा है ग्रीन हाउसेस। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे ग्रीन हाउसेस मीन्स मतलब है। तो यहाँ पर हमारा इसका ऑप्शन नंबर डी वाला सही जवाब होगा trap solar radiation and increase temperature. इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यहाँ पर कह रहा है which of the following belong only to the second trophic level.
तो यहाँ पर जो हमारा इसका सही जवाब होगा वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला सही होगा, बी एंड सी। कौन सा होगा? बी एंड सी। इसके बाद यहाँ से आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन मिलते हैं, तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इन क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करना बहुत ही आवश्यक है। ये क्वेश्चन आपके यहाँ पर चार क्वेश्चन आप लोगों को स्टैंड बेस्ड स्टेटमेंट बेस्ड पूछे जाते हैं। तो इन क्वेश्चनों को आप कई अच्छे तरीके से पहले पढ़ना होता है, फिर आपको जो यहाँ पर इसका रीजन दिया गया होता है उसको भी आप लोग कई अच्छे प्रकार से पहले पढ़ना है, इसके बाद समझ कर ही इसके आंसर देने हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी डाउटफुल होते हैं। सभी बच्चे कमेंट करते हैं सर सेवनटीन टू यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन के कई करा दीजिए और क्वेश्चन दे दीजिए। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है इसका एक सबसे बड़ा यहाँ पर की है कि आप लोगों को इसको क्वेश्चन को काफ़ी ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। जल्दबाजी में नहीं पढ़ना है, पहले देखना है जो स्टेटमेंट लिखा है वो क्या रीजन का एक्सप्लेन कर रहा है या रीजन इसकी एक्सप्लेन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो सारा कुछ आपको देख कर ही करना है। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है silver articles become black after some time when expose to sunlight. इसके बाद यहाँ पर कह रहा है it is because silver reacts with carbonates present in the air. तो यहाँ पर जो हमारा इसका सही जवाब होगा वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला सही जवाब, क्योंकि ए ट्रू है, आर वाला हमारा फॉल्स है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारा एटीन, तो क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पर कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर एटीन, तो क्वेश्चन नंबर एटीन यहाँ पर है हमारा कह रहा है double fertilization is unique to angiosperm. यहाँ पर फिर कह रहा है कि triple fusion occurs in both fertilization. तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो स्टेटमेंट है वो सही है और जो हमारा रीजन है वो हमारा फॉल्स है। तो यही पर यही हमारा इसका देखिए ऑप्शन कौन सा होगा, तो ये हमारा जो ऑप्शन होगा वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला इसका सही जवाब होगा, A is true but R is false. इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन यहाँ पर कह रहा है a solenoid tends to expand when a current passes through it. इसके बाद रीजन दिया गया two straight parallel metallic wire carrying current in the same direction attract attract each other. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स है, स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है और जो आपका यहाँ पर रीजन दिया गया है वो आपका यहाँ पर रीजन बिल्कुल सही है। तो हमारा रीजन यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर जो हमारा इसका ऑप्शन सही होगा वो यहाँ पर हमारा इसका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी वाला इसका सही जवाब होगा, डी वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी यहाँ पर कह रहा है अ मैन इज हर्बीवोर, यहाँ रीजन दिया गया omnivores eat both plant food plant and meat of animals. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमारा स्टेटमेंट है स्टेटमेंट ए वाला वो फॉल्स है क्योंकि जो मैन होता है वो ओर्बीवोरस होता है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। और जो हमारा रीजन है वो हमारा रीजन बिल्कुल ट्रू रीजन है। तो यहाँ पर जो हमारा इसका ऑप्शन सही होगा वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी वाला सही जवाब होगा। तो इस प्रकार से हमारे एमसीक्यू कंप्लीट हुए। अब हम लोग अपने सेक्शन बी की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर सेक्शन बी में आपको क्वेश्चन लिखने होते हैं। तो यहाँ पर आप एक बात ध्यान रखेंगे, आप कोई भी क्वेश्चन लिखेंगे तो यहाँ पर आप हेडिंग बनाकर ही लिखेंगे। आप हेडिंग बनाएंगे तभी आपको यहाँ पर अधिक से अधिक नंबर प्राप्त होंगे, मतलब कि मिलेंगे। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि आप लोग विदाउट हेडिंग ना ही लिखें तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट, मतलब कि आपके लिए अगर आप हेडिंग डालकर लिखेंगे तो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं नंबर अधिक बड़े मिलेंगे। अगर आप विदाउट हेडिंग लिखेंगे तो आपके हंड्रेड परसेंट नंबर कहीं ना कहीं कटेंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है, आपको विथ हेडिंग डालकर ही लिखना है। तो यहाँ पर हमारा सेक्शन बी स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर आप लोगों से सारे पे पहले मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा सेक्शन बी के, इसके बाद आपको सेक्शन बी के सभी इसके आंसर आपको दिखा दिए जाएंगे, आप वहाँ पर उन सभी आंसरों को कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले सेक्शन बी के सभी क्वेश्चन को पढ़ता हूँ, इसके बाद आपको यहाँ पर उन सभी प्रश्नों के उत्तर मैं शो कर दूंगा। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि explain the combustion reaction with examples. इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है कि डिफ्रेंशिएट सेपल एंड पेटल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री यहाँ पर कह रहा है all plants give out oxygen during day, carbon dioxide during night, do you agree with statement, give reason. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको यहाँ पर तैयार कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इसी का और वाला कह रहा है कि organism are classified on the basis of nitrogen waste excreted by them, explain. तो यहाँ पर आपको इसको एक्सप्लेन करना है। यहाँ दो नंबर का क्वेश्चन है तो आप उसके हिसाब से लिखेंगे। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर यहाँ पर कह रहा है a convex mirror is used on bus also focal length of two hundred centimetre. If a scooter is located at hundred centimetre from this mirror, find the position of nature and magnification of image formed in the mirror. तो यहाँ पर काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये हमारा क्या है, न्यूमेरिकल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव यहाँ पर कह रहा है what are phyto phytoplanktons give and one example. तो यहाँ पर अब हमारे सारे सेक्शन बी के हो गए। तो अब आप लोग यहाँ पर इसके सभी आंसर देखेंगे और सभी आंसर को तैयार करेंगे।
तो यहाँ पर हमारा सेक्शन बी के आपको यहाँ पर सभी आंसर शो हो रहे हैं, तो आप 21 का देख सकते हैं, यहाँ पर आप 22 का भी देख सकते हैं, 23 का भी देख सकते हैं, उसका और वाला भी देख सकते हैं। ये हमारा न्यूमेरिकल रहा, अब न्यूमेरिकल भी देख सकते हैं, 24, 25, इसका और वाला भी देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप 26 का भी आंसर देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप इन सभी क्वेश्चन की स्क्रीनशॉट ले ले लीजिए ताकि आपको बाद में याद करने में आसानी रहे। अब यहाँ पर हमारा सेक्शन सी स्टार्ट होता है, तो आप लोग पहले सेक्शन सी के सभी क्वेश्चन रीड करेंगे, इसके बाद हम आप लोगों को इसके सभी आंसर शो कर देंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन को काफ़ी ध्यान से पढ़ना है ताकि आपको क्वेश्चन याद भी हो जाए। अगर आपको क्वेश्चन याद हो जाता है तो आपको आंसर लिखने में कोई तकलीफ नहीं होती है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले इन सभी के आंसर यहाँ पर आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ेंगे जो आपको क्वेश्चन लिखे हैं। तो यहाँ पर जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है, what would happen to copper vessels if it if it is left for a few days in a humid atmosphere without being cleaned. इसके बाद question number 28, an ore on heating in the air give sulphur dioxide gas, name the method in which metallurgical step that will be required to extract this metal from its ore. इसके बाद यहाँ पर सेकेंड कह रहा है state which of the following reaction will be take place और which will not giving suitable reason for this. तो यहाँ पर आपको इसका रीजन देना है रिएक्शन का। तो यहाँ पर आपको सभी क्वेश्चन के आंसर आपको जस्ट सेक्शन सी के बाद आपको आंसर यहाँ पर शो हो जाएँगे। तो यहाँ पर अथवा में यहाँ पर कह रहा है कि give differences between roasting and calcination with suitable example. इसके बाद यहाँ पर हमारा सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है explain how the following metals are obtained from their compounds by reduction process, give one example of each type. इसके बाद यहाँ पर फर्स्ट ए कह रहा है metal M which is in the middle of reactivity series. इसके बाद बी कह रहा है metal N which is the high reactivity series. तो यहाँ पर आप लोगों को इसके आंसर बताने होंगे। तो यहाँ पर इसका आंसर हमारा क्या होगा, इसका आंसर जो हमारा होगा मतलब कि हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर 28 का और वाला है, 28 का हमारा और वाला है। तो आप यहाँ पर क्या लिखिए, पहला क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है, विच मेटल, तो मेटल या कौन सा हमारा होगा, तो यहाँ पर हमारा होगा, तो इसका आंसर आप लोग बाद में देख लेंगे। तो यहाँ पर कह रहा है metal and which which metal and which is high of reactivity in series. इसके बाद यहाँ पर हमारा question number twenty nine, twenty nine question कह रहा है कि explain the process of digestion of food mouth, stomach and small intestine, intestine in human body. इसके बाद हमारा क्वेश्चन थर्टी यहाँ पर है। थर्टी क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है a man with type A blood has a wife with type B, they have a child with type O blood, give the genotype of all of three, what other blood groups can be expected in the future offspring in the this couple. इसके बाद question number thirty one, distinguish between convex lens and concave lens. इसके बाद question number thirty two, the given figure show a battery, a switch, two bulbs, complete the diagram, show the electric connection of the bulbs to battery, how have you join the bulbs, give reason. इसके बाद यहाँ पर आपको सारा कुछ दिया गया है, तो आपको यहाँ पर एक आपको क्या बनाना है, आपको यहाँ पर एक प्रकार का एक स्ट्रक्चर बनाना है जहाँ पर बल्ब भी दो लगे हों, यहाँ पर सारी चीज़ें आपको इस्तेमाल करनी है। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, तो यहाँ पर कह रहा है for the circuit shown in the figure what is the value of total resistance and current through sixty watt resistor. इसके बाद यहाँ पर कह रहा है पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ट्वेल्व रजिस्टर्स। तो यहाँ पर आपको इसका आंसर भी, अब हम आप लोगों को इन सभी क्वेश्चन के आंसर शो कर रहे हैं, तो आप लोगों को इन सभी प्रश्नों के आंसर देख लेने हैं। तो आप लोग सेक्शन सी के यहाँ पर सभी क्वेश्चन के आंसर देख सकते हैं कि मैंने किस प्रकार से सभी क्वेश्चन के आंसर यहाँ पर शो कर दिए हैं। तो आप इन सभी क्वेश्चनों को अच्छे प्रकार से तैयार कर लीजिए। यहाँ पर आप लोग स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं। आप इसमें रुक रहे हैं थोड़े सेकंड के लिए, अब आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आप लोग यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप क्वेश्चन वाइज स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख लीजिए, सभी क्वेश्चन देख लीजिए। ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपके सामने शो किया है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसके मैंने डिफरेंस भी दिया है, तो डिफरेंस दे सकते हैं। इसके बाद ये भी देख लीजिए, न्यूमेरिकल भी आपको यहाँ पर दिखाया गया है, न्यूमेरिकल भी देख लीजिए आप यहाँ पर। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने सेक्शन डी की ओर। अब यहाँ पर हमारा सेक्शन डी है, तो यहाँ पर आप लोगों का इसका स्ट्रक्चर बनाना, तो पहले का हमारा स्ट्रक्चर क्या होगा, एथेनोइक एसिड का H single bond C single bond H single bond H single bond double bond O, ये ऐसे यहाँ पर दो ऐसे वो रखने हैं, इलेक्ट्रॉन्स, इसके बाद एच। तो ये हमारी एथेनोइक एसिड की स्ट्रक्चर हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है ब्रोमो, ब्रोमोपेंटेन की कह रहा है, तो आप यहाँ पर ब्रोमोपेंटेन ऐसे लिखेंगे। पहले आप, पहले आप पाँच सी बनाएंगे, ऐसे ऐसे पाँच सी बना लेंगे, ऐसे single bond single bond add कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको बी आर जोड़ देना है, फिर आपको सभी में यहाँ पर एच एच जोड़ देना है। क्या जोड़ देना है, एच एच सभी में ऐसे एच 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 ऐसे आपको सभी में एच एच लिख देना है। तो ये आपकी ब्रोमोपेंटेन की संरचना हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है ब्यूटेनॉन, तो ब्यूटेनॉन की संरचना आपकी क्या होगी, मतलब कि स्ट्रक्चर क्या होगा। तो यहाँ पर आप लोग चार बार पहले सी लिख देंगे, ऐसे ऐसे सिंगल बॉन्ड, फिर आपको यहाँ पर एच जोड़ देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ओ जोड़ना है, एच एच, फिर आपको यहाँ पर भी एच जोड़ना है, एच, फिर यहाँ पर भी एच एच, सभी में आप एच एच जोड़ देंगे तो ये आपकी ब्रोमोपेंटेन की स्ट्रक्चर हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है ब्यूटेनॉन, तो ब्यूटेनॉन की संरचना भी आपको यहाँ पर ब्यूटेनॉन, तो ब्यूटेनॉन की यहाँ पर संरचना जो हमारी होगी वो यहाँ पर मैं बता चुका हूँ, हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है हेक्सेनल, तो हेक्सेनल संरचना हमारी क्या होगी, आपसे पहले आप यहाँ पर सबसे पहले छः बनाएंगे, वो बनाएंगे carbon one two three four five six. इसके बाद आपको ये यहाँ पर एच जोड़ देना है। इसके बाद यहाँ पर डबल वन ओ, फिर आप सभी में, सभी में एच एच जोड़ जोड़ देंगे। क्या जोड़ देंगे, एच एच सभी में जोड़ देंगे, तो ये आपकी यहाँ पर स्ट्रक्चर हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है are, are structural isomers possible from for bromo, bromopentane. इसके बाद यहाँ पर और में कह रहा है how is vinegar made, what is the glacial acid, what is the melting point, why is butanoic acid weak. इसके बाद यहाँ पर फोर कह रहा है write the name of formula of two compounds form when the ester यहाँ पर अंडरगोज, अंडरगोज सपोनिकेशन। जब इसे क्या कहते हैं, जब हमारा दम घुटता है। इसके बाद यहाँ पर question number thirty five, question number thirty five यहाँ पर कह रहा है in a female reproductive system of human being state the function of ovary oviduct. इसके बाद यहाँ पर सेकेंड कह रहा है mention the changes which of uterus undergo when. तो यहाँ पर इनको आपको यहाँ पर रिप्रेजेंट करना है, पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पर स्टेट द फंक्शन प्लेसेंटा, आपको इसको वो करना है। इसके बाद और वाला यहाँ पर कह रहा है draw the structure of neuron and describe its function. इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यहाँ पर कह रहा है a thin converging lens from a real magnified image Virtual magnified image of an object in front of it. इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर क्वेश्चन फर्स्ट यहाँ पर कह रहा है write a position of objects in each case. इसके बाद second draw ray diagrams to show image formation each case. तो यहाँ पर आपको इन सभी प्रश्नों के उत्तर बाद में मिल जाएंगे, तो आप पहले सभी क्वेश्चन पढ़ लीजिए। How will the following be affected on cutting this lens into two halves belonging to principal axis. इसके फोकल लेंथ यहाँ पर कह रहा है intensity of the image form by half lens. इसके बाद और वाला आप खुद से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपको हम सभी के आंसर शो कर रहे हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर देखने हैं। इसके बाद यहाँ पर आप लोग सेक्शन डी के सभी आंसर देख सकते हैं कि किसका क्या आंसर होगा। मैंने यहाँ पर बाकायदा लिख दिया है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर आप सभी के आंसर मैच कर सकते हैं किसके क्या आंसर होंगे। आप सभी यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप लिए मैंने डायग्राम भी बना दिया है, आप इसको अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। ये आपके यहाँ पर बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है। यहाँ पर आपके लिए सारा कुछ मैंने लिख दिया है, सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर इसको तैयार करना है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने सेक्शन ई की ओर। अब आप लोग यहाँ पर सेक्शन ई के क्वेश्चन खुद से पढ़कर करेंगे। आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो वीडियो को पॉज कर कर आराम से इसको क्वेश्चन के आंसर देने का प्रयास करेंगे। ये काफ़ी इजी होते हैं, तो आपको ये खुद से करने हैं। तो ये मैं स्किप कर दे रहा हूँ, मतलब कि आप, आप लोग इसको करेंगे। तो ये काफ़ी क्वेश्चन थे जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर हमारे वीडियो पर नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर अवश्य करें। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कि आप सभी लोगों को जय हिंद।